9 बजे की 9 बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। पीएम मोदी ने अपनी पूरी कैबिनेट के साथ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को इस्तीफा दे दिया है। मोदी 8 जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। पीएम आवास पर एनडीए की मीटिंग 1 घंटे चली, जिसमें 10 से ज्यादा पार्टियों के नेता शामिल हुए। राउज एवेन्यू कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल की कस्टडी 19 जून तक बढ़ा दी है। साथ ही केजरीवाल की मेडिकल बेस पर 7 दिन की जमानत की याचिका भी खारिज कर दी है। ओडिशा में बीजेडी अध्यक्ष नवीन पटनायक ने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया है। वे पिछले 24 साल से राज्य के मुख्यमंत्री थे। पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav से मिलने सीएम हाउस पहुंचे। दोनों ने एक दूसरे का मुंह मीठा करवाया। डॉक्टर mohan yadav ने कहा, भाई साहब तो अब दिल्ली जा रहे हैं। मध्य प्रदेश का मौसम बदल गया है। पिछले 24 घंटे में भोपाल, ग्वालियर समेत 33 जिलों में पानी बरसा है। सिंगरौली जिले में गोली और चाकू के वार करके 3 बदमाशों ने रुपयों से भरा बैग लूटने की कोशिश की, जिसका सीसीटीवी वीडियो भी सामने आया है। महाकाल मंदिर में दर्शन के लिए आए श्रद्धालुओं का वेंटिलेशन से कूदते हुए वीडियो वायरल हुआ है। इसके बाद मंदिर में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर फिर से सवाल खड़े हो गए हैं। भोपाल में बकरों का रैंप वॉक आयोजित किया गया। चमचमाती लाइट म्यूजिक के बीच 177 किलो के किंग ने वॉक किया, जो 21 लाख में बिका है। आज की खबरों में इतना ही। देखते रहिए, सुनते रहिए और पढ़ते रहिए Nation Mirror, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।